Hello students, welcome to PVRstudy। तो बच्चों आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे कक्षा नौ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स एक्सरसाइज 9.3 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन हिंदी मीडियम में दिख रहा है, इसे मैं इंग्लिश में भी पढ़ूंगा और उसके बाद मैं आगे इसको सॉल्व करके दिखाऊंगा। बस हमारे साथ बने रहिएगा। एक्सरसाइज 9.3 के सारे प्रश्न इस क्वेश्चन में, मतलब इस वीडियो में हो जाएंगे, जिसमें कुल मिलाकर के 16 क्वेश्चन हैं। कितने हैं? 16 हैं। तो आप पूरा एंड तक देखना, देखिए इसमें सब कुछ अभी आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन कहता है बेटा, इंग्लिश में पढ़ रहा हूँ, हिंदी में स्क्रीन पे आप लोग देख लो, किताब है आपके पास एनसीईआरटी, उसमें देखो लिखा है in figure E is only point on median AD of, sorry any point of on median AD, ठीक है, आप triangle ABC, so that area of ABE equal area of ECE। देखो इसका मतलब समझो, जो ये फिगर दिया गया है इसे मैं पहले आपको बना के यहाँ पे दिखाऊं तब आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा, है ना। तो चलिए मैं फिगर बना लेता हूं। देखिए पीछे साइड में हम चित्र बनाना शुरू कर चुके हैं, आइए आपके साथ दिखाते हैं। ये एक ट्रायंगल है एबीसी। देखो बेटा क्वेश्चन स्क्रीन पे हिंदी में लिखा है कि त्रिभुज एबीसी की एक माध्यिका एडी पर स्थित ई कोई बिंदु है। तो त्रिभुज एबीसी बन गया, इसकी माध्यिका ये मैंने खींच दिया जिसे मीडियन बोलते हैं, ठीक है। माध्यिका का नाम हो गया एडी। कह रहा है कि बेटा इसी एडी पर स्थित ई कोई बिंदु है, तो इसी पर क्या है, ई एक बिंदु स्थित है। क्या नाम है इसका? ई, ई फॉर एलिफेंट। आगे कह रहा है कि दर्शाइए, मतलब प्रूव कीजिए, सिद्ध कीजिए कि area of A B E, A B E, ध्यान देना ए बी ई, यानी इसका जो एरिया है अभी मिला तो है नहीं, तो इसको हम पहले मिला लेते हैं जितना कह रहा है। देखो आप समझो, मिल गया area of A B E, यानी इसका जो क्षेत्रफल है जहां मैं हाथ रख रहा हूं, ध्यान देना, इसका जो एरिया है वो किसके बराबर है बेटा, वो बराबर है एरिया ऑफ ए सी ई, यानी ए सी ई मतलब आ, ये जो है एरिया, यानी ये अगर मैं बोलूं इसमें मैंने पी लिख दिया, इसमें मैंने क्यू लिख दिया, या फिर ई वाला मान लो जिसमें ई लिखा है या क्यू लिखा है, तो ये इतने का पूरा एरिया और इतने का पूरा एरिया आपस में बराबर है, ये हमें प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। आइए चलिए फिर शुरू करते हैं। इसको मैं मिटा देता हूं, केवल समझने के लिए लिखा था इसमें ए बी ई हो गया। कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिए, हम क्वेश्चन को स्क्रीन से हटा देंगे। देखो बेटा यहां से इसका सोल्यूशन स्टार्ट होता है क्वेश्चन वहां से, और ये यहाँ पे फिगर बना है। त्रिभुज ए बी सी में ए डी क्या है, माध्यिका है। लिखिए पहले दिया है, क्या है दिया है, और लिखेंगे गिवन। क्या लिखेंगे, इंग्लिश वाले लिखेंगे गिवन। क्या दिया बेटा, लिखो एक त्रिभुज ए बी सी जिसकी माध्यिका एडी है, ये दिया है, ठीक है, ये दिया है कि एक त्रिभुज एबीसी है जिसकी माध्यिका एडी है। तो भैया अगर ये दिया है तो जो एडी है, ध्यान देना, ये एडी वो इस त्रिभुज को दो बराबर पार्ट में बांटेगी। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना? नहीं है ना? नीचे लिखो, ये हो गया, दिया है, ओके। अब नीचे लिखिए, यदि एडी कामा लगा के त्रिभुज एबीसी की माध्यिका है, मतलब मीडियन है, ये माध्यिका है, ठीक है, शॉर्टकट में है, तो तो क्या होगा, ये दोनों ट्रायंगल आपस में बराबर होंगे, ए बी डी और ए सी डी या फिर ए डी सी, ठीक है। तो लिखो ट्रायंगल ए बी डी और ए सी डी आपस में बराबर हैं, तो triangle A B D, A B D equal triangle A C D, ठीक है। ये क्या होंगे बबुआ, ये आपस में बराबर होंगे, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर ये माध्यिका है तो त्रिभुज को दो बराबर भागों में ये बांटेगी। ये इक्वेशन नंबर आपका हो गया पहला, यहाँ पे लिख लीजिए इसलिए, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें ये दिखाना है कि जो दोनों माध्यिका खींचने के बाद में जो ये क्षेत्र बन रहा है और ये क्षेत्र बन रहा है, ये आपस में इनकी एरिया बराबर है, क्षेत्रफल बराबर है। बहुत आसान है, समझते चलना है। जो बच्चे कमेंट के पीछे पड़े हैं बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो, नहीं समझ में नहीं आएगा, ठीक है। ये नई क्लास है, लाइव हो रही, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, don't worry. Rohit Kumar comment आ रहा, तुम बहुत परेशान हो बेटा, ध्यान दो। चलो अब इसी तरह नीचे लिखो, इसी तरह जैसे ए बी डी यानी ए बी डी ये ट्राइंगल इस ट्राइंगल के बराबर है। देखो बच्चा उसी तरह ये छोटका ट्राइंगल भी आपस में बराबर होगा ई बी सी में, है ना। लिखो इसी तरह त्रिभुज ई बी सी में, भैया ई बी सी कहाँ है, देखो ए ई बी सी यानी ये छोटका वाला नीचे वाला जो ट्राइंगल है, इसमें देखो area of E B D, लिखो area of E B D equal area of E C D, E C D ये आपस में बराबर होगी। इक्वेशन नंबर हो गया सेकंड। इसमें कोई दिक्कत नहीं, नहीं ना। अगर बड़े वाले त्रिभुज में लेंगे बेटा तो ये पूरा का पूरा बराबर होगा इसके, और अगर छोटके वाले त्रिभुज में लेंगे जहां पर ई लिखा है तो हमें ये दोनों क्या है बराबर दिए हैं। अब लिखिए सब्ट्रैक्ट समीकरण दो माइनस समीकरण एक, हिंदी में लिख लीजिए।
समीकरण सेकंड माइनस समीकरण फ़र्स्ट। दोनों समीकरण को आपस में सबट्रैक्ट कर देंगे। तो देखो बेटा, ये ए बी डी है बराबर ए सी डी के बराबर है। हम्म समझते चलना। और ये क्या है? ई बी डी है। तो जब इसमें से, यानी पूरे बड़के वाले से इसको घटाएँगे तो बबुआ ए बी ई बचेगा ना? क्या बचेगा? ए बी ई बचेगा ना? लिख लो पहले तुम। लिख ही लो, लिखो। Triangle A B D minus triangle E B D E B D equal इधर वाला लिख लो, ट्रायंगल ए सी डी ये लिखा मैंने, माइनस ये ट्रायंगल ई सी डी ठीक है, ये हो गया डन। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलो अब समझो भाई, सीधी सी बात है, मोटा मोटा समझ लो आप, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, एकदम रिंची भर दिमाग लगा लो बच्चा, लगा लो ना। देखो क्या करना है, A B D, A B D अगर मैं इधर बना दूँ तुम्हें समझाने के लिए तो थोड़ा गुरेज नहीं करना, आ, इसे थोड़ा सा समझना। ये क्या है बेटा, आ, समझना बस थोड़ा सा। ए बी डी बोलो बनाना, मैंने सिर्फ़ ए बी डी उधर बनाया इतना ही, इसमें से निकाल के, और इसमें एक थी और है, ये बीच वाली लाइन जो थी यहाँ पर ई था ना, समझना बहुत प्यार से समझना, बिल्कुल दिल लगा के। देखो समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, ए बी डी मतलब वो पूरे वाले ट्राइंगल से जो मैं पहले बनाया था, ई बी डी घटा देना है, ई बी डी घटा देना है, मतलब मतलब ई बी डी घटा देना मतलब ये ट्राइंगल इसमें से हटा देना है। तो देखो बेटा ये मैंने हटा दिया, हटा दिया, क्या बचा? ए बी ई बचा ना, यही तो हमें लाना था, यही तो हमें लाना था ना। नीचे लिखो area of triangle A B E, ठीक है, इक्वल, यही कंडीशन इधर भी करोगे बेटा, ए सी डी से जब तुम छोटका वाला ट्रायंगल घटा दोगे जिसका नाम है ई सी डी, तो ये बच जाएगा ए सी ई, क्या बचेगा? A C E, triangle A C E, यही तो हमें लाना था। लिख दीजिए हेंस प्रूव्ड, हिंदी वाले लिख देंगे अतः सिद्ध हुआ, हिंदी वाले लिखेंगे अतः सिद्ध हुआ, इंग्लिश वाला लिखेगा बच्चा हेंस प्रूव्ड। पहला क्वेश्चन डन हो गया, कोई डाउट है तो बता दो, जल्दी करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत जल्दी ही आपके सामने आ रहा है, बहुत जल्दी करिए। प्रश्नावली 9.3 क्वेश्चन नंबर सेकंड, आइए देखते हैं। स्क्रीन पर आपके प्रश्न दिख रहा है, बड़ा ही प्यार से देखना और पूरा एंड तक देखना जिससे कि समझ में आए। ठीक है बेटा, हिंदी में लिखा है, मैं इसे इंग्लिश में पढ़ के सुना देता हूं, आप सुन लीजिए। क्वेश्चन कह रहा है in a triangle ABC, in a triangle ABC E is mid point of median AD.
In the triangle ABC E is the mid point of median AD so that area of BED equal one upon two area of ABC. ये हमें प्रूव करके दिखाना है, आ, लेकिन इसमें तो वन अपान फोर दिया है, तो भाई वन अपान टू है ना एक्चुअल में। देखो क्या है, वन अपान फोर ही लाना है। इन्होंने जो हमें डॉक्यूमेंट टाइप किया वो गलत है उसमें, ठीक है। तो क्वेश्चन जो स्क्रीन पे है वो सही है, वन अपान फोर ही लाना है, ठीक है। चलो तो हमें ये करना है, कह रहा है हिंदी में देख लीजिए, एबीसी में ई माध्यिका एडी का मध्य बिंदु है। इस फिगर को मैं एक बार फिर से समझा दूं अगर आपको, तो आप यहां से समझ लो भाई, समझाने के लिए मिटा दे रहा हूं, समझ लीजिए। कह रहा है कि इस त्रिभुज जो एबीसी है ना बाबू, इसकी एक माध्यिका एडी है। आप सभी माध्यिका खींचना जानते हो, इसमें किसी को कोई दिक्कत तो है नहीं माध्यिका खींचने में। तो ये क्या है, एक त्रिभुज है ए बी सी, ठीक है। इसकी एक माध्यिका खींचा जिसका नाम है एडी। क्या नाम है बेटा, एडी। तो अब इस माध्यिका में क्या कह रहा वो, कह रहा कि इस माध्यिका का मिड पॉइंट ई है, मतलब इस माध्यिका में भी एक मिड पॉइंट है जिसका नाम ई है। तो ऐसी स्थिति में दिखाना है कि बीईडी का जो क्षेत्रफल है बेटा, कौन सा, बीईडी, यानी ये जो एरिया है ये, ये त्रिभुज का, वो इस पूरे ट्रायंगल के, यानी एबीसी जो बड़का वाला ट्रायंगल बना है उसकी पूरी एरिया के एक बटा चार के बराबर है। कहने का यह मतलब हुआ कि अगर इस पूरे एबीसी त्रिभुज की जो एरिया है यानी क्षेत्रफल है, अगर वो चार यूनिट है, चार इकाई है, तो इसका अकेले का वन यूनिट है या वन इकाई है, ऐसा सिद्ध करना है, ठीक है। आ जाओ चलो फटाफट कर लेते हैं। देखो इसमें दिया है, लिखो गिवन या हिंदी में लिखें दिया है, ट्रायंगल एबीसी जिसकी माध्यिका एडी है, इतना दिया है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। तो बेटा अगर ये दिया है तो यहां पर होगा इसलिए त्रिभुज ए बी डी इक्वल त्रिभुज ए सी डी, ये भी ऐसा होगा। क्यों होगा? आप कहोगे भैया ऐसा कैसे होगा? देखो बेटा अगर ए बी सी की माध्यिका ए डी है तो ये माध्यिका त्रिभुज को दो बराबर भागों में बांट रही है, यानी एक त्रिभुज ए बी डी एक त्रिभुज ए सी डी दोनों आपस में बराबर होंगे। अगर माध्यिका खींची जाती है तो त्रिभुज दो भाग में बट जाता बराबर बराबर, ठीक है, इतने में कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो बेटा हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि triangle A B C equal triangle A B D, हाँ, plus triangle A C D, A C D. हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो त्रिभुज बड़का वाला ए बी सी है उसको लाने के लिए इन दोनों छोटे त्रिभुजों को जोड़ा भी जा सकता है।
ठीक है, चलो तो अब इसमें हम एक काम और कर सकते हैं, ध्यान देना, triangle A B C equal triangle A B D धन ट्रायंगल ए बी डी। आप कहोगे ये कौन नया लफड़ा कर दिए, आप तो ए सी डी की जगह पर ए बी डी लिख दिए। हाँ लिख सकते हैं, क्योंकि ऊपर हमने देखा कि जो ए बी डी है वो ए सी डी के बराबर है, तो चाहे हम ए बी डी की जगह ए सी डी लिख दें या फिर ए सी डी की जगह पर हम ए बी डी लिख दें, दोनों की बात एक ही होती है। तो हमने वही तो किया, इसमें कौन गुनाह किया? हाँ चलो, तो अब इसे हम लिख सकते हैं triangle A B C equal, ये दोनों जुड़ जाएगा बेटा, ठीक है, क्या होगा ये दोनों, ये दोनों जुड़ जाएगा। अब इन दोनों को समझना, जुड़ेगा तो क्या होगा, देखो ये ए बी डी है, ये भी ए बी डी है, तो दोनों जब जुड़ेगा तो हाफ ए बी डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हाफ ए बी डी, यानी एक बटा दो ए बी डी। मतलब समझ में आया, ये क्या हो गया, एक बटा दो ए बी डी। नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, गलत है। क्यों, इसमें हाफ कहां से आ जाएगा भाई, ए ए जुड़ता है तो टू ए होता है ना, तो वैसे अगर ये दो बार जुड़ेगा तो ये बच्चा टू ए बी डी होगा। क्या होगा, टू ए बी डी होगा। आप सही है, अब कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना। हाँ, इसमें आप त्रिभुज भी लिख सकते हो या फिर टू ए बी डी भी लिख सकते हो, चाहे इसको ऐसे भी लिख लो triangle two A B D, हाँ ठीक है। तो जब दो इधर आएगा दूसरी साइड में, तब ये बनेगा half triangle A B C equal A B D, ठीक है। अब ये आपका बन गया इक्वेशन नंबर फर्स्ट। क्या बन गया आपका, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, समीकरण नंबर एक हो गया। इसको लिख लीजिए, कोई डाउट है तो बता दीजिए। देखो कुछ लोग कंफ्यूज होंगे, तो बेटा चाहे तो तुम इसको टू ए बी डी ऐसे लिखो या केवल टू ए बी डी लिखो, त्रिभुज का बिना चिन्ह लगाए, मतलब दोनों का एक हुआ। यहाँ पे हर कोई जान रहा है कि त्रिभुज की बात हो रही, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए इतना लिख लीजिए फटाफट। अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने देखा त्रिभुज ए बी सी में ना। अब हम छोटे छोटे त्रिभुजों का हिसाब करेंगे त्रिभुज ए बी डी में। अब इधर वाले त्रिभुज में आ जाएंगे क्योंकि हमें इसी से संबंधित कुछ लाना है ना। हम्म, कर लेंगे ना। चलो देखो नीचे लिखो, हिंदी में लिखेंगे, ठीक है। लिखिए त्रिभुज ए बी डी में, ध्यान देना ए बी डी में हम की, केवल आधा त्रिभुज की बात कर रहे हैं, सिर्फ आधे त्रिभुज की बात कर रहे हैं। ए बी डी में लिखो B E is the median of, भैया हो इसको अलग बना दें तुम्हें समझाने के लिए, देखो अलग बना दें तो तुम ज्यादा समझ पाओगे, समझना। ये क्या है, ये ए बी डी है। देखो बेटा उसी का एक पार्ट है, मैं निकाल के यहां लाया हूं तुम्हें समझाने के लिए, समझना। यहाँ पे डी है, यहाँ पे बी है, ठीक है, डन। वो जो गंदा वाला गोचा है वो डी है, इधर वाला बी है, समझना। कहीं भी कुछ भी नाम लिख लो, लेकिन जैसे यहाँ नाम लिखा वैसे ही लिखना है। इसमें एक लाइन ई खींची गई है, इसे तुम समझने की कोशिश करना। ये ऐसे खींची गई है ना, तो बेटा जो ये बीई है ना, ये इस त्रिभुज की माध्यिका है। क्या है? माध्यिका है। और माध्यिका हमेशा त्रिभुज को दो बराबर भागों में बांटती है। क्या करती है? माध्यिका हमेशा त्रिभुज को दो बराबर बराबर भागों में बांटती है। तो हम इस त्रिभुज में क्या करेंगे बेटा, लिख लो बीई, त्रिभुज ए बी डी में बीई त्रिभुज ए बी डी की माध्यिका है। क्या है? माध्यिका है। इंग्लिश वाले लिख लेंगे, in triangle A B D B is the B E is the median of A B D. ठीक है, तो ऐसी स्थिति में बेटा जो ए ई है वो डी ई के बराबर होगी। कौन? ए ई जो है वो डी ई के बराबर होगी। भाई सीधी सी बात है, अगर ये माध्यिका है तो इसको आधा आधा बांटेगी कि नहीं? बांटेगी ना, तो लिखो ए ई इक्वल डी ई। ये शॉर्टकट में लिख दे रहे हैं, तुम्हारे काम आएगा अभी। भैया हो देखो, यहाँ समझो, आओ समझो। अगर ये त्रिभुज ए बी डी था, ये एक माध्यिका हो गई। माध्यिका मतलब जो बीच में से काटती है। अरे ये त्रिभुज को थोड़ा घुमा लो, अगर अगर इसको ऐसे कर लो घुमा के तो तुम्हें ज्यादा समझ में आएगा। वो थोड़ा टेढ़ा बना है, अलग तरह का, ऐसे बना है। अब समझो, आ, ये ए डी है, देखो बेटा आप समझो, ये अब सीधा बनाया मैंने, अब मैंने सीधा बनाया, इसी त्रिभुज को मैंने सीधा कर लिया बस। समझो ये जो बी था ना, मैंने इसको ऊपर लिख दिया, मतलब इसको मैंने ऐसे घुमा दिया पकड़ के बस, और कुछ नहीं किया। तो भाई हो, अगर इसको ये आधा आधा काट रहा है ना, तो ये दोनों बराबर होगा आपस में, नहीं होगा ना बराबर? यानी ए ई बी डी के क्या होगा, सॉरी बी डी नहीं यार, ये ई डी बराबर होगा ना। तो वही चीज तो मैंने लिखा है। चलो आगे, अब देखो त्रिभुज बी ई ए, यहाँ पे लिखो त्रिभुज, फटाफट लिखो बी ई ए बराबर B E D, B E D, यानी ये त्रिभुज इस त्रिभुज के बराबर होगा। नीचे लिखो त्रिभुज B E D, B E D बराबर ट्रायंगल बी ई ए। ठीक है, चाहे इसको पहले लिखो इसको बाद में लिखो, या इसको पहले लिखो इसको बाद में लिखो, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अब देखो ए बी डी जैसे ऊपर करे हैं ना इसको जोड़ के, वैसे सब कुछ इसमें भी करना है, कुछ नया नहीं करना है, वैसे सब कुछ करना है। ठीक है, तो नीचे अभी एक लाइन दिख रहा है तो मैं नीचे और लिख दे रहा हूं, समझते चलना, कोई दिक्कत नहीं लेना आप। लिखो ट्रायंगल पूरा पूरा A B D, A B D बड़के वाले में, इसके बराबर हम लिख सकते हैं इन दोनों त्रिभुजों को जोड़कर ए बी ई धन बी ई डी है ना? ठीक है तो चलो लिखो। या फिर इसे ऐसे भी लिख सकते हो बी ई ए और प्लस ये दूसरा वाला बी ई डी ठीक है तो लिखो। ट्रायंगल बी ई ए धन ट्रायंगल बी ई डी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना? बी ई डी भाई सीधी सी बात है मोटा मोटा समझ लो। देखो बेटा, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल दोनों को जोड़ रहे हैं। दोनों को क्या कर रहे हैं? आपस में जोड़ करके ये पूरा बड़का वाला बना रहे हैं, बस। हाँ तो क्या बुराई है? यही तो कर रहे हैं ना इधर। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। अब बेटा देखो, यहाँ पे एक चीज समझो, हमें बी ई डी में ही सिद्ध करना था ना, बी ई डी लाना था सिद्ध करने में और ए बी सी लाना था। बी ई डी लाना है, ए बी सी लाना है, लेकिन यहाँ पर ए बी सी तो अभी है नहीं, तो हम क्या करेंगे, बी ई ए को यहाँ से हटा देंगे, क्योंकि बी ई ए जो है बी ई डी के बराबर है। इसके आगे अब हम उधर साइड में करेंगे। आइए समझिए, देखिए बहुत ही दिल लगा के समझेंगे तो पूरा समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। जहां तक नीचे लिखे हैं उसके बाद इधर आ जाइए, जल्दी से इधर आ जाइए फटाफट, बिल्कुल देर नहीं करना। अगर आप कहोगे तो मैं कैमरा इधर भी घुमा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। हाँ चलो समझते जाना, बस बड़ा प्यार से समझो। आओ चलो चलो समझाते हैं। लिखो बेटा, ट्रायंगल ए बी डी बराबर, हाँ लिखो यहाँ पे ट्रायंगल ए बी डी बराबर, ए बी डी बराबर लिखो, इसकी जगह पे हम लिख देंगे बी ई डी। क्यों लिख देंगे? क्योंकि ऊपर देखो B E A B E D के बराबर है, बराबर है ना बच्चा? तो चलो लिखो फटाफट, फटाफट लिखो, बी ई डी धन B E D, triangle B E D plus triangle B E D. देखो मैंने बराबर क्यों लिख दिया, क्योंकि ये आपस में बराबर था, यानी इसकी जगह पर इसको लिखा जा सकता है, और ये तो ऑलरेडी था इसलिए ऐसा हो गया। तो अब ये triangle A B D equal to triangle B E D, यहाँ ये बन जाएगा एक बटा दो triangle A B D equal triangle B E D. ठीक है, थोड़ा इसमें ट्रायंगल का चिन्ह लगा लो, हल्का गंदा सा बन गया है तो थोड़ा संभल जाओ, लिख लीजिए, ये ट्रायंगल लगा दीजिए A B D equal B E D. Triangle का चिन्ह लगा लो या ना लगा लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, त्रिभुज सब जान रहे हैं, त्रिभुजा लिखा है। चलो इतना हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को। तो बेटा अब इनको क्या करोगे आप, इनको क्या करोगे भाई, हाफ ए बी डी बराबर बी ई डी जो बना ना, ये आपका एक प्रकार से एक त्रिभुज बन गया, बन गया कि नहीं? इतना लिख लो जल्दी से, फटाफट फटाफट लिखो, ये जल्दी से लिखो फिर आगे बढ़े।
हो गया? चलो, ये आपका इक्वेशन नंबर एक अलग हो गया। इक्वेशन नंबर आपका सेकंड हो गया। इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट कहीं मिला था, ये मिला था। मिला था ना? हमें सिद्ध क्या करना था? क्वेश्चन दिखाओ। क्वेश्चन देखो, एक सेकंड फिर जाना। क्वेश्चन देखो, कह रहा था कि एक बटा चार ए बी सी के बराबर है पी ई डी ठीक है, चलो। आंसर आ गया। कुछ लोग सोच रहे होंगे कैसे, ये तो बड़ा घूम फिर गया। आंसर आ गया। देखो कैसे। देखो बेटा, जो ट्रायंगल ए बी डी है ना, वास्तव में ए बी डी की जगह पे हम हाफ़ ए बी सी लिख सकते हैं। यहाँ ध्यान दो समीकरण एक से ए बी डी की जगह पर हाफ़ ए बी सी लिख सकते हैं। तो ये ऐसे हो जाएगा, एक बटा दो ऐसे रहेगा, इसकी जगह पर हाफ़ ए बी सी कोष्टक बंद और बी ई डी कोई दिक्कत नहीं किसी को ना ए बी डी की जगह पे समीकरण एक से हम इसको पूरे को लिख देंगे, इनका अंदर में गुणा करेंगे बेटा तो ये एक बटा चार हो जाएगा और A B C equal B E D हो गया, लिख दो इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ। लेकिन इसको थोड़ा और अच्छे से लिख लोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एक ही बार में लिख लो, काहे बार बार लिखोगे? जहाँ भी इसे लिखिए, ये तो मैं जल्दी जल्दी में लिख दे रहा हूँ, आप लोग ध्यान देना, तुरंत मत लिखते चलो। जब भी लिखा करो ऐसे, वन अपान फोर ये triangle A B C equal triangle B E D बस लिख दो, इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ। ठीक है, देखिए समझने वाला चीज़ है, थोड़ा टाइम लग सकता है, क्योंकि इसमें बहुत आसान नहीं है कि बस खटाखट करते जाओ, समझने वाली चीजें हैं। ठीक है, डन, आगे बढ़े। एनी डाउट बताओ, जल्दी करो, हो गया। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं सामने से डोलता रहता हूं इसलिए कि आप लिख सको, ऐसा नहीं कि एक जगह में जाम हो जाऊं छुपा करके, नहीं, मैं ऐसे डोलता रहता हूं डगर मगर कि तुम इधर वाला देख के लिखो, उधर वाला देख के लिखो। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी करिए, जिनको स्क्रीनशॉट लेना वीडियो पुश करके लिखिए। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत जल्दी। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर देखिए, ध्यान दीजिए, गौर करिए क्या कहता है। कह रहा कि बेटा दर्शाइए समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्ण उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले चार त्रिभुजों में बांटते हैं। ये क्या करना हमें दर्शाना मतलब प्रूव करना। इंग्लिश में बात करें तो इंग्लिश में कुछ ऐसे इसको बोलेंगे, so that the diagonal of a parallelogram, so that the diagonal of a parallelogram divide it into four triangle of equal area, so that the diagonal of a parallelogram divide it into four triangle of equal area. ये हमें करना है, प्रूव करना है। चलिए सबसे पहले हम आपको एक फिगर दिखाते हैं। देखो बेटा, ये कह रहा है कि एक समांतर चतुर्भुज है, मतलब एक पैरेललोग्राम है। तो भैया हो बाबू हो, बना लो ना एक पैरेललोग्राम, रोका किसने है? हाँ ये लो, ये लो एक पैरेललोग्राम बना लो।
हाँ ये लो। मैंने क्या किया, एक पैरेललोग्राम बना लिया टेढ़ा मेढ़ा। कह रहा कि इसके जो ये डायगोनल है जो मैंने अभी खींचा, ध्यान देना, अगर मैं बेटा इसका नाम लिख देता ए बी सी डी, अगर मैं इसका ए बी सी डी नाम लिखा होता तो ये डायगोनल ए सी हो गया, एक डायगोनल बी डी हो जाएगा। मान लो इसके कटान बिंदु को ओ से लिख देते हैं, ओ फॉर आउल, आउल मतलब उल्लू। हम्म ठीक है, आप समझो। कह रहा कि जो विकर्ण है एसी और ये विकर्ण बी डी, इस त्रिभुज को चार बराबर बराबर भागों में बांट रहे हैं, ऐसा सिद्ध करो, ऐसा प्रूव करो। चलो लिखो, a parallelogram ABCD with diagonal AC and BD, लिखो दिया है। यहाँ पे लिखिए हल गिवन, हिंदी में लिखिए दिया है। क्या लिखेंगे? हिंदी वाले लिख लें, मैं बोल रहा हूं लिखूंगा नहीं। लिखो क्या दिया है, हिंदी में लिखिए। एक त्रिभुज, एक त्रिभुज, सॉरी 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 सॉरी, एक चतुर्भुज ए बी सी डी जिसके दो विकर्ण ए सी और बी डी हैं। लिखो दिया है एक चतुर्भुज ए बी सी डी जिसके दो विकर्ण ए सी और बी डी हैं। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे, गिवन में लिखो a parallelogram ABCD with diagonal AC and BD. Given में लिखो a parallelogram ABCD with diagonal AC and BD. ठीक है, नीचे लिखिए सिद्ध करना है, सिद्ध करना है हिंदी में लिखेंगे, इंग्लिश में लिखेंगे टू प्रूव। टू प्रूव क्या करना है बेटा, सिद्ध क्या करना है, ए ओ बी, इसको ले लो ऊपर वाला, आ, इसको थोड़ा बड़ा सा लिख दो। लिखो प्रूफ क्या करना है, ट्रायंगल ए ओ बी, मतलब ए ओ बी ये ट्रायंगल इक्वल है किसके, ट्रायंगल सी ओ बी। ठीक है, डन। ये चारों आपस में बराबर हैं, सी ओ बी या फिर बी ओ सी लिखो, कुछ भी लिखो तुम। चलो आगे जगह है, हाँ जगह है, ठीक है। C O D, C O D equal D O A, इनको तुम अलग तरीके से भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि ऐसे ही लिख सकते हैं। हम ए ओ बी को बी ओ ए भी लिख सकते हैं, तो कहीं अगर ऐसे मिलता है तो कंफ्यूज ना होना। सी ओ बी को बेटा हम बी ओ सी भी लिख सकते हैं, ठीक है। और मैंने तीन लिखा ना, वहां पे चारों लिख दिया है। सी ओ डी, सी ओ डी को हम कहीं कहीं डी ओ सी भी लिख सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नहीं तो ये कहो कि आप तो ऐसे लिख रहे हो, काहे ऐसे नहीं ऐसे होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अब ध्यान देना। अब लिखिए अगली लाइन लिखिए, इतना हो गया। अब नीचे लिखिए प्रूफ। अब हम क्या करने चल रहे हैं, प्रूफ करने चल रहे हैं जो करना था। लिखिए चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। हिंदी वाले लिख लेंगे ऐसा, इंग्लिश वाले लिखेंगे क्या लिखेंगे भाई, the diagonal of parallelogram, the diagonal of parallelogram are bisect each other, are bisect each other. ठीक है, इतना हो गया। अब नीचे लिखो बेटा ट्रायंगल यहाँ पे लिखिए triangle A A B C में। किसमें? त्रिभुज ए बी सी में लिखो। देखो ए बी सी मतलब ये इतना ट्रायंगल ऊपर वाला, ये वाला छोटका हिस्सा, ये वाला। तो इसमें क्या है बेटा? ए ओ बराबर है ओ सी के। ए ओ ओ सी के क्यों बराबर है? क्योंकि इसमें ओ बी क्या है? माध्यिका है। लिखो, आगे लिखो, क्या लिखोगे? ओ बी माध्यिका है, या फिर इंग्लिश में लिखोगे the O B is the median, ठीक है। लिखो यहाँ पर, कोष्ठक में लिख लो भाई, आ, क्योंकि ओ बी माध्यिका है और माध्यिका हमेशा ही त्रिभुज को दो बराबर भागों में काटती है। माध्यिका जो होती है हमेशा त्रिभुज को दो बराबर भागों में काटती है, ये सबको पता है, तो इसलिए ये इतना हो जाएगा। अब देखो बेटा, अगर ए ओ ओ सी के बराबर है और ये इसमें क्या है, माध्यिका है ओ बी, तो कोई भी त्रिभुज, एक एग्जांपल ले लो छोटा सा, अगर ये ऐसा है, इसमें बीच में मान लो ये माध्यिका हो गई जिसका नाम हम ए डी रख देते हैं, तो समझना जो माध्यिका एडी है ना, वो हमेशा इस त्रिभुज को दो बराबर बराबर भागों में बांट देती है, यानी ए ये डी सी और ए डी ई ये आपस में बराबर होंगे। तो वही कंडीशन यहां भी होगी, triangle A O B equal triangle इधर का बी ओ सी बराबर हो जाएगा, ठीक है। ए ओ बी बराबर क्या हो जाएगा, बी ओ सी। देखो मैं सी बोल रहा हूं लेकिन डी लिख रहा है, ये थोड़ा एक स्टेप आगे चल रहा है। ये क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे, क्योंकि माध्यिका इनको दो बराबर बराबर भागों में बांट रही है। तो भैया हो बाबू हो, ये इक्वेशन नंबर पहला हो जाएगा। क्वेश्चन स्क्रीन से हटा दीजिए, आगे बढ़िए। हमने क्या किया, ट्रायंगल ए बी सी में लिया था अभी तक आधे में, नीचे वाला आधा अभी छोड़ा हूं ए सी डी। अब नीचे लिखो त्रिभुज बी सी डी में ले लो, चलो बी सी डी। हाँ, पहले मैंने इधर वाले में इतने में लिया था, ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें ऐसा ही कुछ सिद्ध करना है, ऐसा ही कुछ सिद्ध करना है, तो हम ऐसा ही कुछ करेंगे। समझो, चलो समझो। अब क्या करोगे, लिखो ट्रायंगल, ट्रायंगल बी सी डी में, बी सी डी में, बी सी डी में, देखो भाई ये ओसी इसमें माध्यिका है, याद रखना बाबू, ओसी क्या है, माध्यिका है। अगर ओसी माध्यिका है तो ये ओबी और ओडी बराबर होगा, भाई सीधी सी बात है। लिखो ओबी इक्वल ओडी, ब्रैकेट में लिख लो क्योंकि ओ सी माध्यिका है। क्या है? ऐसा इसलिए है क्योंकि ओ सी क्या है? माध्यिका है। इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना? चलो, अब आगे लिखो फिर। Triangle B O C triangle B O C बराबर सी ओ डी ये क्यों है? भाई ट्रायंगल बी ओ सी बराबर सी ओ डी बराबर इसलिए है क्योंकि ये माध्यिका इसको दो बराबर बराबर भागों में बांट रही है तो बी ओ सी बराबर हो जाएगा ट्रायंगल सी ओ डी ठीक है? सी ओ डी ये हो गया इक्वेशन नंबर सेकेंड। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना? अब नीचे लिखो, in triangle A C D A C D देखो हम इसमें हर एक पक्ष को शामिल कर रहे हैं, अगर आप ध्यान दो। सबसे पहले हमने ए बी सी लिया, यानी ये इतना पार्ट लिया। हमारा हाथ ध्यान से देखो, ये इतना पार्ट पहली बार लिया। दूसरी बार में हमने ये इतना पार्ट लिया, तीसरी बार में हम ये इतना पार्ट लेंगे, मतलब पूरा कवर करेंगे, तभी तो हम सिद्ध कर पाएँगे ना। नीचे लिखो, ट्रायंगल ए सी डी में, मैं इसको मिटाऊँगा, ठीक है? लिखो ए सी डी में, लिख रहे हो ना, ए सी डी में लिखो बेटा ए ओ बराबर ओ सी, क्या लिखोगे? ए ओ बराबर ओ सी, ब्रैकेट में लिखो, क्योंकि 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 क्या है इसमें? माध्यिका है ना ओडी, क्या है? ओडी माध्यिका है। चलो लिख लिए, तो जैसे उसमें लिखे थे वैसे इसमें आगे करिए। चलिए आगे देखती है फटाफट, आगे बढ़ते हैं। देखो बेटा, जैसे मैंने उसमें बताया वैसे इसमें भी करना है, जैसे उधर करते आए हो दो में वैसे इसमें भी कर लेंगे। देखो ये अगर आप इसमें ले रहे हो ए सी डी में, तो इसमें ओ सी और ओ ए बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि ओ डी क्या है? माध्यिका है। तो अगर ये माध्यिका है बेटा, तो ये त्रिभुज दोनों आपस में बराबर होंगे। तो आप लिखो triangle, triangle C O D, C O D लिखो यहाँ पे इसलिए triangle C O D equal triangle, triangle A D A O D, ठीक है, ए ओ डी लिख लो या फिर इसे डी ओ ए भी लिख सकते हो, मतलब एक होता है, ठीक है। तो ये आपका इक्वेशन नंबर थर्ड हो गया। समझते चलो, हमने अभी तक तीन पार्ट शामिल किया बेटा, पहले ये लिया, फिर ये लिया और अब ये लिया। अब अगर आप ध्यान दो तो ये और ये और ये में चारों आ गया चारों तरफ से, अब कुछ बचा नहीं है कि बचा है कहीं? नहीं बचा ना, सब हो गया ना। आप लिखो, आ, हिंदी वाले लिखेंगे, समीकरण एक कामा समीकरण दो कामा समीकरण तीन से। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे by equation first comma second comma third से। लिखो। अब अगर आप पीछे सारा इक्वेशन देखो अभी जो मैंने लिखा था तो वहाँ से आपको क्या मिलेगा? वहाँ से आपको यही मिलेगा जो आपको यहाँ पे करना था। Triangle A O B A O B बराबर ट्रायंगल बी, भाई ट्रायंगल का चिन्ह बना लो, छोटा सा अच्छा रहेगा। ट्रायंगल बी ओ सी बराबर ट्रायंगल सी ओ डी, क्या? सी ओ डी बराबर ट्रायंगल डी ओ ए। यही तो सिद्ध करना था ना, यही तो सिद्ध करना था ना, तो लिख दो अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे हैंस प्रूव्ड, सिद्ध हुआ। देखो एक चीज और समझो, हो सकता है कहीं आपकी किताब में इसकी जगह पे बी ओ डी ए लिखा हो, तो बी ओ ए भी हो सकता है। देखो बाबू यहाँ से आप ऐसे समझो, मोटा मोटा मैं एक चीज समझा देता हूं, यहाँ से समझो, जैसे अगर यहाँ ओ है, यहाँ बी है, यहाँ ए है, ये एक त्रिभुज है, इसका हमें नाम लिखना है, तो हम यहाँ से भी गिन सकते हैं बी ओ ए, ऐसे भी लिख सकते हैं इसे ट्रायंगल बी ओ ए, या फिर इसे ट्रायंगल ए ओ बी भी लिख सकते हैं। यानी इधर से भी शुरू कर सकते हैं, इधर से भी कर सकते हैं, लेकिन इसको हम ऐसा नहीं करेंगे ओ ए बी या फिर ओ बी ए, ऐसा नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि जो एक प्रकार से अगर देखा जाए जो समकोण होता है जिसपे हम मान रहे हैं, वहाँ से नहीं शुरू किया जाता है। अगर समकोण त्रिभुज होता है तो ऐसा नहीं किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ऊपर देखेंगे तो एक प्रकार से वो केंद्र में बन रहा है, इसलिए ऐसा हम नहीं कर रहे हैं फिलहाल। अगर इसके बारे में और डीपली बात करें तो बहुत सारी बातें हैं, लेकिन उतना टाइम तो है नहीं, तो यहाँ पर आपको इतना ही मतलब था, ठीक है। इसमें कोई डाउट है तो बताइए, जल्दी से लिखिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, सुपर फास्ट। चलें आगे बढ़े, चलो भाई फटाफट डन। तो बच्चों ये क्वेश्चन यहीं पर एंड होता है, आज का ये क्लास यहीं पे खत्म हो जाएगा। हो सकता है थोड़ी छोटी क्लास हुई हो, तीन क्वेश्चन हो चुके हैं बड़े बड़े। अगली क्लास में कल हम इसके आगे भी पढ़ाएँगे, आप बिल्कुल भी हमारे साथ बने रहिएगा, कहीं जाइएगा नहीं, ठीक है। आपका मैथ बहुत जल्दी खत्म होने वाला नाइन्थ का, टेंथ का मैथ भी आपका चल रहा है बेटा, सुबह आठ बजे देखते रहिए। जय हिंद। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके बताना, कमेंट जरूर करना और दोस्तों को शेयर जरूर करना, ठीक है। बहुत आसान भाषा में हमने पूरी मैथ पढ़ाया यूट्यूब पे, आप देखो जाके, बिल्कुल फ्री देखो ना। और पूरा कोर्स कंप्लीट इकट्ठा पाने के लिए आप प्ले स्टोर से PVRstudy app download कर लीजिए, नंबर नीचे चल रहा है उस पर कॉन्टेक्ट करिए।